हेलो मेरे प्यारी टू फैमली गुट मॉर्निंग सुबह की आज के दिन शुरू हो गया अब कैसे हैं आप लोग उम्मीद करती हूं अच्छे होंगे स्वस्त होंगे मज़त होंगे और अपने अपने कामों में बहुत ब्यास्त होंगे करने के लिए चाइक तेयार होती है यूटूब फैमली सुबह की चाय पी लिजे मेरी वही काली चाय और मैं हाजी रूँ आपके साथ एक नए दिन के साथ में देखे चाय पी लिजे सुबह इससे मुझे बड़ी ताकत मलती है मैं चाय जरूर पीती हूँ अब हम पराठे सेक रहे हैं देखिए आपको दिखाए सुबह के नास्ते में हमारे पराठे बनते हैं अब कभी कबार हलुआ बना लेते हैं इट्टू फैमली नास्ता कर लिजे आके मैं जा रही हूँ यह देखो नमकीन है नमकीन और पराठा कौन-कौन खाता है बताएगा मै चाय के साथ में नास्ता कर रही हूँ चाय नास्ता मैंने कर लिया है और अब मैं जा रही हूं बरतं दोने फिर मैं जल्दी खाना बनाऊंगी क्योंकि जो है बहुत जल्दी दिन चला जाता है आज मैं कपड़े जरू से लूँए कि सामने वाले घर में उधर साधी है दोस् कि इतने सारे कपड़े रखें उस जोले में भी है तो अभी मैं जा रही हूं बरतं दोके कुछ खाने के लिए बनाएंगे और फिर सिलाई करेंगे अभी दो रहे हैं बरतं बनाएंगे खाना दुपहर वाला अभी बरतं दोके में आ गी हूं और जो है अब हम बनाने जा रहे हैं यह देखिए सोया बीन की सबजी बनाने जा रहे हैं बनाएंगे कूकर में क्योंकि मेरे हस्वेंट के आने का समय हो गया है आज जल्दी आ रहे हैं अब यह बर्यों को हम थोया सा तेल में प्राई तो तो रही तली है इसमें देखे तेल बहुत तेज हो गया है इसमें डालेंगे हम मसाला और हमने ये सब्जी को छोग दिया है दीखी किता प्यारा कलर आया है तेमाटर खराब निकल गया है तेमाटर नहीं डाला मैंने यूटूब फैमली दपैर हो गई है मैं खाना खाने लगी हूँ अभी अभी बहुत तेज भूग लगी थी नहा के खाने लगे हैं खाई आके खाना यूटूब फैमली सारे काम घर के खतम हो गया है खाना पकाना सब गया है और मैं कपड़े सिलने का काम करती हूँ तो मेरे प मैं सिल नहीं पाई क्योंकि इस समय हमारी लाइप में एक बहुत बड़ी प्राब्लम चल लेए जिसकी बज़ा से हम लोग थोड़ा सा परेशान है परेशान कहले यह जैसे सोच विचार में है उसकी बज़ा से जो हैं मन नहीं लगा हमारा काम में लेकर मुझे कल कपड़े दे बताएंगे हम क्या बात है किस बज़े से थोड़ा सा हमारे घर में परेशानी चल लेए जीटूब फैमली अभी हम लगा रहे हैं जाडू साम बाली मेरे घर में दोनों टाम जाडू लगानी पड़ती है पूड़ा कर देते हैं बच्चे दोस्तों सहेलियों मैं पनाने जानी मूट चाय साम के बज रहे हैं पांस सबाब 15 हो गया निकल लिया है अपनी डूटी पर आ गया तूफैमली यह मेरी काली चाय साम बाली जो हम पी लिजा के मेरे अस्बेंड आ गये है काम से और लेट हो गए खाना बनाने में क्योंकि मेर सबजी नहीं थी अपने सबजी मंगाई थी लेकिन लेट हो गया कुछ दिक्कत हो गए थी गाड़ी पंचर हो गया थी रास्ते में तब ही सबजी अब आई है आज बनाने जा रहे हैं आलो की भुजिया और रोटी जल्डी जल्डी महर क्या बनाई है यही बना सकते हैं सुबह तो बनायी थी सबजी हो ठोड़ी सी वखी रखी लेकिन आलू बजिया बना लेंगे एक मेरे हैस्बन को सब्सक्राविन की सब्सक्राइब नहीं पसंद है कि आलो कटे हुए रखे हैं यह मैंने काटा प्याज सिंपल से सब्जी बनाएंगे बिलकुँ साधी ज्यादा तेल मसाला नहीं डालेंगे ज्यादा तीखी नहीं बनाएंगे थोड़ा सा चुटकी बर लाल तीशा मिर्च डालेंगे अरे खरी मिर्च काते हैं मिर्चे नहीं काते हम लोग जादा यह डालेंगे मिर्चा इसमें थोड़ा सा पिसा हुआ इसमें डालेंगे आलो अधार लेंगे नमाथ श्वाब की अन्वार सबजी बन गई है अलियों भूजिया जा रहें रोटी सेखने हैं अब माचिस दूरने रखते लाइट अब जा रहें रोटी सेखने हैं जाए है अब फूजा करेंगे अश्का सब्सक्राइब करेंगे अब अब हम सेख रहें गर्मा गरम फुल के अब बैटके खाएंगे परवायर के साथ सांबाला खाना डिनर डिनर बोलते हैं अब हमारा डिनर राजी हो रहा है रेडी हो रहा है मेरी रोटियां बनके त्यार हैं गरम गरम यह देखिए बाप निकल लई और अलू की भुजिया रात के खाने में खाएंगे परवायर के साथ बैठके सिंपल सी सब्जी और रोटी आप लोग भी ठाएंगे खाना खाने जा रहे हैं यूटूब फैमली देखिए दुपैर के सब्जी अभी के आलू भुजिया चाबल यह रोटियां की रूखी सूखी रोटी चटनी रोटी जो भी है सिंपल खाना मैं अपने विबू को खाना खिलाओंगी आज अपने हाथों से लाइस है और वीडियो को देखते देखते वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा और एक अच्छा सा कमेंट हमारी प्यारी सी फैमली के लिए हम लोग सब लोग बहुत मिल जूल के रहते हैं कभी कभा लगाई हो जाती ही उसकी कोई अल नहीं सुरुआत के साथ में अब तक के लिए शुबरात्री